दोस्तों टीआरएस हिंदी का highlights channel TRS clips Hindi में आपका स्वागत है। सीखिए, एंजॉय कीजिए।
अब साइंटिस्ट का तो कहना है कई लोगों का कि ह्यूमन लेवल का भी बनाया जा सकता है, तो इसको बोलते हैं आर्टिफिशियल जनरल इंटेलिजेंस एक होता है और एक होता है Artificial Super Intelligence.
दोनों चीजों को आपको समझाना पड़ेगा।
बिल्कुल। तो आर्टिफिशियल जनरल इंटेलिजेंस देखूं तो इसका मतलब होता है कि ai उस लेवल पे पहुंच गया है कि इंसान के बराबर सोच सकता है। एक कॉमन इंसान जैसे मैं और आप हो गए, उसके बराबर सोच सकता है। Artificial Super Intelligence का मतलब होता है कि जो स्मार्टेस्ट इंसान है इंडिया, दुनिया का, आइंस्टाइन, उस लेवल पे पहुंच गया है। यानी कि खुद की रिसर्च कर सकता है, खुद के नए इन्वेंशंस कर सकता है। तो
खुद के नए इन्वेंशंस, मतलब
एब्सोल्युटली नई साइंस बना सकता है, फिजिक्स के सोच सकता है, थ्योरम्स बना सकता है। बट अभी वो दूर है।
कितना दूर?
अभी तो हमने कोई भी ऐसी चीज़ नहीं की है जहाँ कुछ नया एल्गोरिथम लिखा जा सके, मतलब या एकदम कोई पाथ ब्रेकिंग चीज़ ai नहीं कर पाया। ai अभी उस लेवल पे पहुंचने लग गया है जहाँ मैं और आप जैसे इंसान, जैसे कार चलाने लग जाएगा या बेसिक लेवल कोड लिख लेगा या इमेज बना लेगा, वो काम करने लगा ए जी, ए जी आई जो अपना है। बट अभी ASI पहुंचने में काफ़ी टाइम लगेगा
ओके
और ये कोई प्रिडिक्ट नहीं कर पा रहा है। ये सैम अल्टमैन भी नहीं बता पा रहा है कि हमको ये होगा भी कभी कि नहीं होगा, किसी को नहीं पता। तो ai के बारे में एक चीज़ हमको समझने की है कि आज के डेट में जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बन रहा है वो बेसिकली एक साइंस की फील्ड है, कंप्यूटर साइंस की फील्ड है, डीप लर्निंग, वहाँ से आता है। उसमें हमने क्या किया है, उसमें बेसिकली अगर आप देखेंगे तो पहले जो एल्गोरिथम्स थे वो मतलब, अ, you know एक लॉजिक से बनते थे। इंसान सोचता था कि मेरे को यार, जैसे मैंने आपको डिवाइड एंड रूल एल्गोरिथम बनाया कि मेरे को ऐसे डेटा डिवाइड करना है, यहाँ हमने ऐसा कुछ नहीं किया है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को बनाने के लिए हमने आज के जो चैट जीपीटी वगैरह है उसमें हमने बस ब्रेन, इंसान का ब्रेन एनालाइज किया कि इंसान का ब्रेन का स्ट्रक्चर क्या होता है, तो न्यूरल नेटवर्क्स होते हैं, वो कैसे आपस में कनेक्टेड होते हैं, और हमने उसको एज it is computer पे रेप्लिकेट करने की कोशिश की और उसको बहुत सारा डेटा फीड किया है, बहुत सारा, मतलब पेटाबाइट्स ऑफ डेटा गया है इसके पास, और बस इंसान का ब्रेन को हमने स्ट्रक्चर फॉलो किया है। तो किसी को भी एक्चुअली नहीं पता कि अंदर क्या हो रहा है। कोई भी इस दुनिया में ये क्लेम नहीं कर सकता कि मुझे पता है अंदर क्या हो रहा है। वो बस ये बता सकते हैं कि हम जो इनपुट दे रहे हैं उस पर अच्छा आउटपुट दे रहा है कि नहीं दे रहा। बट ये पूरा ai भी हमारे दिमाग से ही बन के आया है, हमारे दिमाग को कॉपी करके ही आया है।
ओके, आ, मुझे आपके साथ बात करनी है, बट मुझे टॉपिक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी लग रहा है, इसलिए I like nerding out with you. ठीक है, जो सैम ऑल्टमैन ने कहा कि आ, कुछ बता भी नहीं सकते कि ASI कब फॉर्म होगा, आर्टिफिशियल सुपर
बिल्कुल। सुप हाँ, Artificial Super Intelligence.
Super Intelligence, उसका बेसिकली ये मतलब है कि जैसे अवेंजर्स एज ऑफ अल्ट्रॉन में एक अल्ट्रा स्मार्ट डिवाइस बन गई जो एक्चुअली इवल भी बन, बन गई उस मूवी में, ऐसा सिनारियो हो सकता है दुनिया में।
बिल्कुल बिल्कुल। अम, देखिए अब ये फिलोसफी की लाइन पे चले गए हम, है ना।
श्योर।
मेरी पर्सनल बिलीफ है कि technology ने हमेशा इंसान को बेटर बनाया है और इंसानों को हमेशा technology से डर लगा है।
हम्म। हम्म।
तो पापा बताते हैं कि तीस साल पहले जब अपने से भी पहले कंप्यूटर इंडिया में आए, सरकारी ऑफिस में लगाने लग गए, यूपी में बाकायदा सड़कों पे प्रोटेस्ट हुए थे इनके अगेंस्ट। और आज हम अपनी लाइफ इमेजिन नहीं कर सकते कंप्यूटर्स के बिना। कितनी जॉब्स क्रिएट की हैं
तब लॉजिक क्या था, प्रोटेस्ट क्यों हुए थे?
कि कंप्यूटर्स ऑटोमेट कर देंगे, जिसको जिसको फाइल लिखने का काम है, जिसकी एंट्री करने का काम है, उसकी जॉब चली जाएगी, वो क्या करेगा बैठ के, ये तो हमारी सारी जॉब्स ले जाएंगे।
हम्म हम्म
सेम लॉजिक आज से हमेशा हर चीज़ में, ऑटोमेशन के टाइम भी आया, कंप्यूटर्स जब आए तब भी आया, ai आए तब भी आया, तो हमेशा आया।
हम्म।
But I am very optimistic about the future. और अगर अभी तो हमको पता भी नहीं कि ASI जैसी कोई चीज़ आएगी भी कि नहीं आएगी, बट इवन अगर आती है तो मुझे लगता है कि ये अच्छा ही होगा हमारे लिए।
पर ये थियोरेटिकली भी एक पॉसिबिलिटी क्यों है? कोई इंजीनियरिंग पर्सपेक्टिव है इसके पीछे? आई एम अज्यूमिंग, ठीक है, और ये मैंने शो से ही जाना है कि चैट जीपीटी की कंपनी का नाम क्या है?
बिल्कुल।
ओपन ai.
ओपन ai,
तो मैंने लोगों से पूछा कि ओपन ai की खासियत क्या है, उन्होंने कहा कि उनके पास बहुत सारी इन्वेस्टमेंट थी, बहुत सारे ai इंजीनियर्स थे और उन्हें बहुत सारा टाइम मिला। ओपन ai की शुरुआत काफ़ी पहले हुई थी, आज हम उसके रिजल्ट देख रहे हैं चैट जीपीटी के थ्रू।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और एक्चुअली अगर आप फर्स्ट प्रिंसिपल्स थिंकिंग फॉलो करें तो उनके पास बहुत सारी इन्वेस्टमेंट थी इलॉन मस्क के थ्रू।
हम्म।
उस इन्वेस्टमेंट के साथ उन्होंने मशीन्स खरीदे, आ, उनके पास बहुत सारा डेटा था, अच्छे क्वालिटी के ai इंजीनियर्स थे, और ये उनका मोड था, उनका एज था, उनका एडवांटेज था, और इस वजह से चैट जीपीटी बना है।
हाँ। बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
और इसलिए शायद दूसरा चैट जीपीटी दुनिया में नहीं बन सकता है, क्योंकि काफ़ी सारे फैक्टर्स साथ में आ गए वहाँ।
बिल्कुल। बिल्कुल।
एंड ऑफ कोर्स जो बड़े टेक कंपनीज है, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, इन्होंने भी uh, अपने ai बॉट्स बनाए हैं।
बिल्कुल।
पर um, जो आप ASI की बात कर रहे हो, प्रॉबेबली ओपन ai यानी कि Sam Altman, chat GPT, they are in pole position to create that. यही चैट जीपीटी वाला ai टाइम के साथ ज़्यादा तगड़ा बनते जाएगा, जब दुनिया भर के यूजर्स उसके साथ काम कर रहे हैं, उसे इम्प्रूव करते रहेंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो क्या हम यहाँ एक सुपर विलन बना रहे हैं? <laughs> ये बताओ सिड भाई।
बिल्कुल। तो आई थिंक मैं पहले तो इससे शुरू करता हूँ कि ASI लोगों को लगता कैसे है कि कैसे आएगा, बनेगा भी कैसे।
हम्म।
तो हम अभी देखें तो technology में ऐसा लगता है कि यार दुनिया की सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो चुके हैं या दुनिया की हमको सारी साइंस की समझ है। अगर हम कभी क्वांटम फिजिक्स के बारे में बात करें, कॉन्शियसनेस के बारे में बात करें, मतलब वर्ल्ड इज़ वेरी डीप। अभी हमने मतलब साइंस में एक परसेंट डिस्कवरी भी नहीं की होगी यूनिवर्स की, हम बहुत ही छोटे हैं अभी मतलब। तो हमको बहुत सारी चीज़ें पता भी नहीं कि कैसे होती हैं। इंटेलिजेंस को लेकर भी ऐसे ही, एक कॉन्शियसनेस को लेकर भी अभी फिलोसफी ही है, कोई प्रूवन साइंटिफिक वो नहीं है। तो एक थ्योरी ये कहती है कि अगर हमने जैसे ब्रेन में हमारे कनेक्टेड न्यूरॉन्स होते हैं, वैसे ही हमने बढ़ाते गए बढ़ाते गए तो हम सुपर इंटेलिजेंस पा ही लेंगे।
क्या बढ़ा देगा?
हम ब्रेन में अगर न्यूरॉन्स, यानी कि अगर आप, अगर मैं ai को वापस तोड़ूं इसमें, तो बेसिकली ai कुछ नहीं है, यहाँ पर एक बहुत सारे डेटा के पॉइंट्स हैं जो आपस में कनेक्टेड हैं और ऐसे मतलब ट्रिलियंस कनेक्शन है उनके बीच में।
एक मिनट, मुझे थोड़ा ब्रेक डाउन करना पड़ेगा।
ठीक है,
Please tell me if I am talking correct ठीक है? किसी का ब्रेन, किसी का दिमाग बेसिकली एक कलेक्शन ऑफ न्यूरॉन्स होता है।
हाँ।
मतलब मान लो छोटे छोटे पीसेस है लेगो ब्लॉक्स की तरह, अगर आपने एक कॉम्बिनेशन में डाल दिया ट्रिलियन लेगो ब्लॉक्स तो किसी का दिमाग बन जाएगा।
बिल्कुल, ट्रिलियन, बिल्कुल।
अभी आपका कॉम्बिनेशन, मेरा कॉम्बिनेशन, हर इंसान का कॉम्बिनेशन अलग होगा based on our memories, our genetics etcetera.
बिल्कुल, हाँ हाँ, स्ट्रक्चर सेम ही है, नंबर ऑफ न्यूरॉन्स थोड़े बहुत ऊपर नीचे हो सकते हैं, बेस्ड ऑन हम क्या कर रहे हैं उस हिसाब से न्यूरॉन्स ट्रेन होते रहते हैं।
ओके, मतलब अगर आप किताबें पढ़ रहे हो, अगर आप क्रिकेट खेल रहे हो,
तो न्यू हाँ हाँ बिल्कुल, तो वो न्यूरॉन में जाके फीड होने लग जाते हैं, जो आप देखोगे वही होते जाता है यहाँ पर।
हम्म, ओके, मतलब बेसिकली आप उन्हें जिमिंग दे जिमिंग करवा रहे हो।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली एग्जैक्टली
अभी चैट जीपीटी को टाइम लगा वो ब्रेन बनाने में, but it's the equivalent of a child's brain.
exactly.
अभी चाइल्ड नहीं,
अब तो मैं शायद एक अडल्ट का ब्रेन भी बोलूँगा, जितनी अच्छी पोएम्स लिखता है वो तो दुनिया में शायद एक परसेंट लोग भी नहीं लिख पाते होंगे।
<laughs> मान लो it's a twenty two year old adult, बहुत smart twenty two year old adult, पर टाइम के साथ फीडबैक के थ्रू, यूजर्स के इनपुट के साथ वो twenty two year old adult अभी पच्चीस साल का होने वाला है और शायद दस सालों में वो बहुत ज्यादा स्मार्ट हो जाएगा चैट जीपीटी।
बिल्कुल स्मार्ट अडल्ट। तो मुझे लगता है शायद इसको हमें ऐसे देखना चाहिए कि एक इंटेलिजेंस ऑफ लेट्स से एक यू नो स्कूल गोअर, एक इन्फेंट, एक स्कूल गोअर, देन एक basically college graduate, typical graduate, college graduate, then let's say PhD and then Einstein, और फिर आइंस्टाइन के बियॉन्ड।
हम्म हम्म
हमको शायद इसकी इंटेलिजेंस इस तरह से ब्रेक डाउन करनी चाहिए।
ओके
और अभी जो हम खड़े होंगे that would be basically college का ग्रेजुएट।
हम्म
अभी वो कुछ नई रिसर्च नहीं कर पा रहा है, मतलब बेसिक भी ऐसा कोई नया बेसिक फिलोसफी भी या थ्योरम भी नहीं निकाल पा रहा है जो एक पीएचडी रिसर्चर कर लेगा। आइंस्टाइन भी अभी दूर है, लेकिन वो एक कॉलेज ग्रेजुएट जैसे कोड लिखना लेता है, इमेजेस बना लेता है, वो काम करने लगा है आज के डेट में ai. बट अभी आइंस्टाइन और पीएचडी दोनों दूर हैं।
ओके
लोगों की थ्योरी है कि हम इसको और ट्रेन करते गए तो शायद हम वहाँ पहुँच जाएंगे।
ये इंजीनियरिंग बेस्ड थियरी है, मतलब इंजीनियर्स ये मानते हैं।
बिल्कुल, ये इंजीनियर्स मानते हैं कि हम इसको और ट्रेन करते गए और बड़ा ब्रेन बनाया और डेटा दिया इसमें और कंप्यूटेशन डाला तो हम वहाँ पहुँच जाएंगे जहाँ आइंस्टाइन होगा।
ओके,
बट अभी ये प्रूवन नहीं है,
ये एक साइंटिफिक पॉसिबिलिटी है।
ये एक साइंटिफिक पॉसिबिलिटी है, क्योंकि ब्रेन हमारा ऐसे ही काम करता है। आइंस्टाइन का ब्रेन भी अल्टीमेटली है तो एक न्यूरॉन्स का कनेक्शन ही। तो क्या कभी किसी दिन जीपीटी जाके बन सकता है?
हम्म,
तो आइंस्टाइन तो बिल्कुल बन सकता है,
आइंस्टाइन बन सकता है और आइंस्टाइन साइंस को आगे लेके जा रहे थे।
बिल्कुल। आइंस्टाइन साइंस में जो डिस्कवरी की है उन्होंने, जो इन्वेंशंस किए हैं, उस पर उनका खुद का बिलीफ नहीं था। तो आइंस्टाइन ने क्वांटम फिजिक्स को आगे बढ़ाया, और उनको रियलाइज़ हुआ कि कोई भी पार्टिकल मतलब इसमें फिजिक्स में अगर देखेंगे तो हमारी दुनिया में पता है रणवीर यहाँ बैठा है दिस इज़ सर्टन बट जब हम छोटी दुनिया में जाने लग जाते हैं पार्टिकल्स की दुनिया में एटॉमिक लेवल पे जाने लग जाते हैं तब वहाँ पर पार्टिकल्स यहाँ नहीं होते वो यहाँ भी होते हैं वहाँ भी होते हैं यहाँ भी होते हैं।
मतलब एटॉमिक लेवल पर।
प्रोबेबिलिटी के साथ चलते हैं। और आइंस्टाइन ने ये डिस्कवर किया इसके ऊपर उन्होंने पूरे बड़े बड़े थ्योरीज निकाली। बट थे तो वो इंसान तो वो लास्ट तक बहुत डिसबिलीफ में थे कि यार भगवान there is a famous saying कि गॉड डजेंट प्ले डाइस तो उनको बहुत ही डिसबिलीफ था कि ये कैसे हो सकता है।
मतलब उनके मैथमेटिक्स के थ्रू वो साइंटिफिकली प्रूव कर रहे थे कि एटॉमिक वर्ल्ड में फिजिक्स ही अलग है।
बिल्कुल।
मतलब अगर आप एक मशीन बना ले जिसकी वजह से आप एटॉमिक साइज़ जितने हो जाए एंटमैन से भी बहुत ज़्यादा छोटे तो तब लॉज ऑफ़ फिजिक्स पूरी तरह से बदल जाएँगे।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ। बिल्कुल। फिजिक्स बदल जाते हैं बिल बदल जाते हैं।
आप उड़ सकते हो उस दुनिया में, आप बहुत कुछ कर सकते हो।
बहुत कुछ अलग हो जाता है।
और जो डिस्कवरीज आइंस्टाइन कर रहे थे उन्हें खुद बिलीफ नहीं हो रहा था इस पर।
खुद बिलीव नहीं हुआ था। इनफैक्ट technology ने इतनी तेज़ी से प्रोग्रेस की है कि जैसे आइंस्टाइन ने उस टाइम पे लेज़र का प्रिडिक्शन दिया था। हार्डली सत्तर अस्सी साल पहले की बात थी। बट तब लोगों को लगता था कि थ्योरेटिकली ठीक है बट प्रैक्टिकली कभी पॉसिबल नहीं हो पाएगा।
हम्म।
और वो उसके दस बीस साल बाद ही बन गया थ्योरी आने के बाद। ब्लैक होल्स ब्लैक होल्स हमने कभी अभी जाके एडवांस टेक्नोलॉजीज बनी है हमारी टेलीस्कोप बने जिसके थ्रू प्रोडिक्ट कर पाते हैं। स्टीफन हॉकिंग ने तब ब्लैक होल का प्रिडिक्शन दे दिया था कि ब्लैक होल्स होते हैं दुनिया में।
ओके और उसी तरह
उसी तरह से ai में भी थ्योरेटिकल प्रिडिक्शन यही है कि हम इसके थ्रू एडवांस इंटेलिजेंस बना सकते हैं।
कि ASI आने वाला है।
ASI आ सकता है।
आई फील कि ASI आएगा।
बिल्कुल।
और अगर ASI आएगा तो साइंस को वो आगे लेके जाएगा।
बिल्कुल।
uh, कहते हैं कि जो चीज़ें साइंस में डिस्कवर होती है पचास साल बाद इंजीनियर्स उसे अप्लाई करते हैं और ह्यूमन लाइफ के लिए मशीन्स बना देते हैं।
बिल्कुल। तो आई थिंक एक ai ने जो चीज़ की है ना, वो साइंस और इंजीनियरिंग का गैप बंद कर दिया है। ai में जितना रिसर्च और जितना एडवांसमेंट इंडस्ट्री में हुआ है ओपन ai जैसी कंपनीज़ में हुआ है गूगल में हुआ है, पहली बार ऐसा हुआ है कि इंडस्ट्री रिसर्च में आ गया।
मैं बिल्कुल नहीं समझा ये समझाना पड़ेगा आपको।
अच्छा ठीक है। तो आपने बोला कि साइंस और रिसर्च पचास साल के गैप में चलते हैं।
हम्म।
सॉरी साइंस और साइंस एंड इंडस्ट्री पचास साल के गैप पे चलते हैं।
जी। मतलब अगर मैं एक साइंटिस्ट हूँ मैंने एक चीज़ को डिस्कवर करी आप एक इंजीनियर हो आप सिर्फ़ एटलीस्ट तीस या पचास साल बाद आ, मेरे साइंटिफिक डिस्कवरी को लेकर कुछ चीज़ बनाओगे कुछ प्रोडक्ट बनाओगे।
हम्म हम्म हाँ बिल्कुल। ai में ये रूल ब्रेक हो गया है।
ओके
ai में साइंस और इंजीनियरिंग साथ में चल रही है। इनफैक्ट इंजीनियरिंग पहले हो जा रही है और साइंस लोग समझ नहीं पा रहे हैं कि क्या चल रहा है। तो ओपन ai ने बना दिया और साइंस अभी तक कोई समझ नहीं पाया कि कैसे चल रहा है इसके अंदर का।
वाओ जो आप कह रहे थे कि किसी को नहीं पता कि सॉफ्टवेयर के अंदर एग्जैक्टली क्या हो रहा है क्योंकि कंप्यूटर नहीं खुद वो सॉफ्टवेयर
एग्जैक्टली ब्लैक बॉक्स है। बिल्कुल। हमने तो दिमाग को कॉपी किया है ना। एक बहुत ही फ़ेमस ब्रेन साइंटिस्ट हैं, उनसे पूछा गया था कि हमने ब्रेन ब्रेन को कितना समझा है।
तो उन्होंने बोला कि लेट से अगर एक 300 किलोमीटर की रोड है तो उस पर आप अभी सिर्फ़ तीन किलोमीटर चले हो, उतना आपने ब्रेन को समझा है। एक परसेंट भी हमको हमारे ब्रेन जो हमारे इतना इनहेरेंट चीज़ है, उसके बारे में समझ नहीं है कि कैसे ऑपरेट करता है, क्या चलता है उसमें।
ये हम न्यूरो साइंस के बारे में थोड़ा बात कर रहा हूँ, मतलब एक्चुअल बायोलॉजी के बारे में बात कर रहा हूँ कि हम वन परसेंट
बिल्कुल हाँ। बिल्कुल, हमको नहीं समझ में आता हमारे इमोशंस कहाँ से आते हैं, हमारा पेन कहाँ से आता है। हम जो भी थ्योरीज बनाते हैं, वो कोई अभी भी कंप्लीटली वो नहीं हो पाई है। तो ब्रेन की हमारी जो अंडरस्टैंडिंग है साइंटिस्टों के पास कि ब्रेन कैसे ऑपरेट करता है, कौन सा पार्ट क्या करता है, ब्रेन डेवलप कैसे होता है, वो एक परसेंट भी नहीं है। हम एक परसेंट भी नहीं पहुँचे हैं ब्रेन की पूरी अंडरस्टैंडिंग बनाने में। तो सिमिलरली इसलिए हम ai की भी अंडरस्टैंडिंग नहीं बना पाए हैं।
ओके ओके और अगर हमने बायोलॉजिकल ब्रेन के बारे में जाना तो शायद ai के बारे में भी और जान सकेंगे।
एब्सोल्युटली हमने पूरा ai बनाया ही बायोलॉजिकल ब्रेन से तो जितना हम बायोलॉजिकल ब्रेन को जानेंगे, उतने अच्छे से हम ai को और जान पाएँगे।
और अगर हमने डायरेक्टली ai की इंजीनियरिंग पर काम किया तो शायद ai वो साइंटिस्ट बनेगा जो ह्यूमन ब्रेन को जान सके।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। रणवीर, आपने एक बहुत अच्छा पॉइंट बोला था कि क्या ASI विलन होगा?
हाँ, एज ऑफ अल्ट्रॉन होने वाला है क्या, टर्मिनेटर होने वाला है क्या?
बिल्कुल। तो मुझे लगता है कि अगर कोई सुपर इंटेलिजेंट बीइंग आता है इस दुनिया में, भले वो आर्टिफिशियल सुपर इंटेलिजेंट भी हो, जब तक उसको खराब तरीके से प्रोग्राम नहीं किया गया, अगर वो इंटेलिजेंट है, वो खुद सोच सकता है, वो हमेशा अच्छा होगा। क्योंकि हम कितने भी दुनिया में साइंटिस्ट को देखें, आइंस्टाइन को देखें, हम किसी भी बड़े साइंटिस्ट का नाम लें, रामानुजम को देखें, ओपेनहाइमर को देखें, ये सब लोग जैसे ही साइंस में एडवांस किए, ये लोग स्पिरिचुअल होते गए और ये लोग भगवान में भी मानते थे, ये लोग हमारी दुनिया को बेटर ही बनाए।
Oppenheimer.
तो मुझे लगता है अगर कोई सुपर इंटेलिजेंट बीइंग आएगा तो वो ज़्यादा कॉम्पैशन कंपैशनेट होगा, वो ज़्यादा स्पिरिचुअल होगा, वो हमारी लाइफ में हेल्प ही करेगा। तो इसलिए मुझे लगता है कि डरने की ज़रूरत नहीं है।
Okay, fair. I am still trying to think of a scenario जहाँ ये विलन बन जाए।
अगर हम इंजीनियर कर दें उसको ऐसा कि तेरा ऑब्जेक्टिव है भाई कि तू जाके मार, अल्टीमेटली एक ऑब्जेक्टिव दिया जा सकता है ai को।
ओके, तो बेसिकली जो इंसान उस ai को प्रोग्राम कर रहे हैं, अगर वो हरामी है तो ai भी हरामी बनेगा।
बिल्कुल, वो हरामी है तो वो हरामी बनेगा। और दूसरी चीज़, कभी कभार जिस चीज़ से साइंटिस्ट बहुत डरते हैं वो ये है कि कहीं ऐसा ना हो कि हमने ai इतना स्मार्ट भी हो but at the same time dumb भी हो कि आपने उसको कुछ इंस्ट्रक्शन दिया तो वो उसको फॉलो करने के लिए दुनिया बर्बाद कर दे। तो इसको एक पेपर क्लिप थ्योरी बोलते हैं कि जैसे आपने किसी ai को बोला कि यार मेरे को पेपर क्लिप बनाने हैं, तो वो पहले तो दुनिया के मेटल्स यूज़ करना चालू करेगा पेपर क्लिप्स बनाने के लिए। जैसे जैसे उसका खत्म होते जाएगा वो इंसानों को शायद खींच के पेपर क्लिप्स बनाने लग जाएगा, क्योंकि उसको तो एक ही चीज़ बताई गई कि भाई तू पेपर क्लिप बना। It is very smart at making paper clip, but it is it does not know human emotion, it does not understand कि किसी को मारना गलत है क्या है। It just has one objective, वो पूरी यूनिवर्स का रिसोर्स यूज़ करके सिर्फ पेपर क्लिप्स बनाने लग जाएगा। तो एक साइंटिस्टों का डर ये भी है।
Okay okay, got it, wow. तो शायद हर ai बॉट को ये सिखाना पड़ेगा कि यार कुछ भी हो जाए पर इंसानों को हार्म मत करना, इंसान आपके मास्टर्स।
बिल्कुल, इसको अलाइनमेंट बोलते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, ह्यूमन से अलाइंड होना चाहिए।
मतलब ह्यूमंस को अपना दोस्त मानना चाहिए।
बिल्कुल ह्यूमन वैल्यूज़ फॉलो करना चाहिए, ह्यूमन लाइफ की कदर करना चाहिए, किसी को इंसल्ट नहीं करना है, किसी को मीन थिंग्स नहीं बोलनी है, ये सब साइंटिस्ट सिखाने की कोशिश कर रहे हैं ai को। तो ai में आज के डेट में बहुत बड़ी फील्ड बन गई है एंड मेरे हिसाब से बहुत सारे स्मार्ट लोगों को इसमें जाना चाहिए
बहुत बड़ी फ़ील्ड बन गई है।
ai के अंदर, कि ai को, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को ह्यूमन वैल्यूज से कैसे अलाइन किया जाए,
वाह ओके क्रेजी।
उसको कैसे बताया जाए कि अगर आप तेरह साल के बच्चों से बात कर रहे हो तो आप उससे अडल्ट चीज़ों के बारे में बात नहीं कर सकते।
आप बेसिकली ai को जज्बात सिखा रहे हो।
बिल्कुल।
तो इसमें आप एंटर कैसे होते हो? आपको साइकोलॉजी पढ़नी पड़ती है।
इसमें अगेन बहुत सारे तरीके हैं, मतलब अलग अलग तरीके हैं, सब अभी डेवलप हो रहे हैं। एक तो तरीका वही हो गया कि ai को बताया गया कि मतलब अच्छा तू ये बोल, तुम खराब बातें बोलो, पहले उसको एग्जाम्पल से सिखाया गया कि अगर आप खराब बातें बोल रहे हो तो एक गलत बात है, उसको फीड करते हैं। जब भी वो खराब बात बोलता है तो उसको एक, जैसे बच्चे को बोलते हैं कि भाई ये गलत बात है ना, ये मत कर तू, तो वैसे ही वो गलत गलत बातों को बुलवा के फिर उसको कराया जाता है कि भाई तू ये बात मत बोल।
हम्म।
तो इसको रीइंफोर्समेंट लर्निंग बोलते हैं।
ओके।
तो रीइंफोर्समेंट लर्निंग के थ्रू हम ai को बताते हैं ये ठीक है, ये गलत है, ये ठीक है, ये गलत है, ये ठीक है, ये गलत है।
और रीइंफोर्समेंट लर्निंग आपको लॉन्ग टर्म में मौत से बचाएगा शायद।
हाँ हाँ
<laughs> जब ai आपको मारने आएगा फिर ai को लगेगा कि नहीं नहीं ये ह्यूमन है, मुझे मारना नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल, that's the hope, that's the hope.
बेसिकली उसका उसका एंड गोल ये है, क्योंकि आज के हर ai इंजीनियर ने काफी सारे साइंस फिक्शन मूवीज देखी है।
बिल्कुल।
हर किसी ने टर्मिनेटर देखा, हर किसी ने एज ऑफ अल्ट्रॉन देखा, और पूरी दुनिया इसलिए काम कर रही है ताकि हम मरे ना, जो साइंटिफिकली एक पॉसिबिलिटी हो सकती है अगर हमने अलाइनमेंट पर फोकस नहीं किया तो।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो मुझे लगता है शायद एक बहुत बढ़िया मूवी बन सकती है रणवीर, आप डायरेक्ट भी कर सकते हो उसको।
<laughs>
उसमें बेसिकली एक ai बनता है जो कि इंसानों को मारने जाता है, कुछ ग्रुप ऑफ अच्छे इंसान एक और ai बनाते हैं जो उस ai को रोकेंगे, फिर ai यही लड़ेंगे अपना।
हम्म हम्म, ये हो रहा है ना एक्चुअली दुनिया में।
दैट्स अ पॉसिबिलिटी.
नहीं, पर आज के ज़माने में कहा जाता है कि कोई भी technology पहले गवर्नमेंट्स के साथ होती है, आर्मीज के साथ होती है, और फिर पाँच दस साल बाद वो technology कमर्शियली रिलीज होती है दुनिया के लिए।
बिल्कुल,
इसका मतलब शायद यह है कि 2014 में 13 में चैट जीपीटी जैसी चीज दुनिया के गवर्नमेंट्स के पास थी,
इस केस में नहीं था।
क्योंकि यहाँ साइंस पहले आगे बढ़ चुका है।
बिल्कुल, यहाँ पर इंडस्ट्री में ज़्यादा काम हुआ है। गूगल मशीन लर्निंग ai पे कम से कम पंद्रह साल से काम कर रहा है,
Trying to create a chat GPT.
trying to just solve AI. तो चैट जीपीटी तो एक वर्जन ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, एक प्रोडक्ट ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है जो लोगों को बेसिकली कॉन्वर्स करने देता है एक इंटेलिजेंट बीइंग से। But there are so many different uses of artificial intelligence. अगर हम देखेंगे तो आज भी हमारे लाइफ में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस परवेसिव है। आप गूगल फोटोज़ पे जाओगे तो आप अपने फेसेस, आप अपने सारे दोस्तों के फेसेस देख सकते हो और उनकी फोटो सेलेक्ट कर सकते हो। That is also artificial intelligence.
Okay okay
उसमें भी फेसबुक पहला था जिसने इंसानों से बेटर काम किया कि अगर आपका चेहरा आधा ढका भी है तो भी वो बता पाता था कि ये इंसान, ये रणवीर है, जबकि आपके दोस्त शायद ना बता पाए।
क्योंकि वहाँ जो कोडर्स काम करते थे वो ज्यादा स्किल्ड थे बेसिकली।
वो ज़्यादा स्किल थे। ai स्मार्ट बनता गया, ai को बहुत ट्रेनिंग दी गई। तो आप ऐसा सोचिए कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस करता क्या है पीछे? तो आप किसी भी चीज़ में एक इंसान को बार बार सिखाएंगे तो वो बेटर होता जाएगा। अगर आप उसे बहुत क्रिकेट खेलना सिखाएंगे तो बहुत बेटर हो जाएगा। अब इंसान दुनिया में ज़िंदगी में अपनी एक लाख इमेजेस देख लेते होंगे और उससे आइडेंटिफाई करना सीखते होंगे। जब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को ट्रेन किया गया तो उसको सैकड़ों करोड़ों इमेजेस पे ट्रेन किया गया और उसके बाद बताया गया कि ये सही है गलत है।
हम्म।
तो वैसा करके इतना सारा डेटा दिया जाता है, इतनी प्रैक्टिस कराई जाती है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बेसिकली कंप्यूटेशन में कि वो सही गलत बताने लग जाता है, वो पैटर्न्स ढूंढता है।
हम्म। दोस्तों टीआरएस क्लिप्स हिंदी को अगर सपोर्ट करना है तो ऐसे वीडियोस दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। टीआरएस हिंदी बहुत जल्द लौट के आएगा।